सो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे प्यारे से खूबसूरत से प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है JR College. तो यार कैसे आप सभी लोग? फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग को a very happy new year. सही है, आप लोग को हैप्पी न्यू ईयर की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और इस न्यू ईयर के साथ हम लोग एक नया लेसन भी स्टार्ट कर रहे हैं, that is our 11th lesson, जिसका नाम क्या है, Enhancement of Food Production. अगर आप लोग को नहीं पता है तो इस चैनल के ऊपर हम लोग ने ऑलमोस्ट हमारे जितने भी बायोलॉजी के लेसन है वो सब कंप्लीट करा रखे हैं। जो 10 लेसन है वो कंप्लीट हो चुके हैं। सही है, तो अगर आप लोग ने एक भी लेसन, एक भी लेक्चर मिस कर दिया होगा तो जरूर से जाकर पिछले वीडियोज में वो सारी चीजें आप देख लीजिए। सही बात है, ठीक है। आज इस लेक्चर से बच्चों हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा 11th lesson, जिसका नाम क्या है, Enhancement of Food Production. अब देखो, नाम से ही इस लेसन के बारे में हमको कई सारी चीजें पता चल रही है कि ये लेसन बच्चों जनरली बात करेंगे हम लोग इस लेसन में कि कैसे हम लोग अपने फूड प्रोडक्शन को इनहेंस कर सके, कैसे हम अपने फूड प्रोडक्शन को बढ़ा सके। सही बात है, तो उस पूरे के पूरे टॉपिक पे आज हम लोग इस लेसन के ऊपर बात करने वाले हैं। सही है, ये लेसन भी बच्चों आपका ऐसा ही है कि इसमें ज्यादा कुछ समझाने जैसी चीजें नहीं है, बस मैं आप लोग कुछ कुछ चीजें लिख लिख कर लाया हूं, वही चीजें मैं आप लोगों को बताऊंगा और वही चीज एज it is आप लोगों को नोट डाउन करनी है। सही है, तो मैं कुछ चीजें आपको बताऊंगा, वो चीज आपको दिमाग में रखनी है, बस ऐसा ही लेसन है ये। सही है, इसमें ज्यादा कुछ कंसेप्चुअल चीजें नहीं है, उसका टेंशन मत लो, तो इजीली हो जाएगा ये लेसन, ज्यादा दिक्कत की कोई बात नहीं है। ठीक है, चलेगा। तो लेसन स्टार्ट करते हैं बच्चों। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को एक चीज बता दूं कि अगर आप लोग ने अभी तक हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया तो जरूर डाउनलोड कर लेंगे प्ले स्टोर के ऊपर जाकर। सही बात है। और यदि आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं, मुझसे कोई बातें करना चाहते हैं, कोई डाउट पूछना चाहते हैं या फिर कोई फीडबैक देना चाहते हैं, तो आप लोग आ सकते हैं मेरे Instagram पर। ये मेरे Instagram का आईडी है, मैंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। सही है, तो आप यहाँ पर आके मुझसे बातें कर सकते हैं। बहुत सारे बच्चे वहां पर अपने डाउट्स मुझसे पूछते हैं, अगर उनको कुछ फीडबैक देना है तो वो मुझे देते हैं। काफी सारे बच्चे मुझे यही बताते हैं कि सर आपका पढ़ाया हुआ बहुत अच्छा लगता है। सही है, तो एक टीचर के लिए और क्या क्या चीज इंपॉर्टेंट है, सही है ना, उनके बच्चों को सब समझ में आ रहा है, वही उनके लिए बहुत बड़ी बात है। सही बात है। तो I hope आप लोग को भी मजा आता होगा, जरूर से आके इंस्टा पे मुझे बताना। सही है। So this is the lecture number 1, पहला लेक्चर है। तो आज हम लोग समझेंगे कि what is mean by enhancement of food production और थोड़ा थोड़ा डिस्कस करेंगे इस लेसन के बारे में। सही बात है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं बच्चों आज का लेक्चर। देखो, लेक्चर स्टार्ट करते ही मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ। देखो, पहले के टाइम पे जब 1947 का टाइम पर था, जब हम लोग को इंडिपेंडेंट मिली थी ब्रिटिश रूल से, तो उस टाइम पे इंडिया का जो एग्रीकल्चरल सेक्टर था वो बहुत ही ज्यादा वीक था। उस टाइम पे हमारे पास इतनी ज्यादा कल्टीवेशन नहीं होती थी, मतलब हमारे पास लैंड तो था, हमारे पास लैंड था, बट हम हमारे पास जो ब्रीड थी, हमारे पास जो प्लांट्स थे, वो इतना ज्यादा हमको कल्टीवेशन नहीं देते थे। सही बात है, जिसकी वजह से उस टाइम पे हम लोग कह सकते हैं बहुत ज्यादा हंगर था। हंगर समझते ना, भुखमरी थी, लोगों को खाना नहीं मिलता था, हम बाहर से चीजें इंपोर्ट करवाते थे, समझ रहे हो, बाहर से चावल इंपोर्ट करवा रहा है, करवाया जा रहा है, बाहर से आ, ये आ, राइस इंपोर्ट की जा रही है, समझ में आ रही बात, ठीक है। इसी में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी आती है कॉकरोच की। तुम लोगों को पता है जो कॉकरोच हमारे इंडिया में ज्यादातर पाए जाते हैं, वो जो रेड कलर के जो हमारे घरों में पाए जाते हैं, एक्चुअल में वो इंडियन ओरिजिन के कॉकरोच नहीं है, वो अमेरिकन ओरिजिन के कॉकरोच है, सही है। वो इंडिया में पाए ही नहीं जाते थे पहले, पर इंडिया में मैंने आपको जैस-, जैसा आप लोगों को बताया कि पहले इतनी ज्यादा भूखमरी होती थी कि पहले लोगों को खाना नहीं मिलता था, जिसके वजह से वहां से बोरियों में भर भर कर चावल, गेहूं, ये सारी चीजें आती थी, जिसके वजह से वो कॉकरोच भी इंडिया में आ गए। वो जो छोटे छोटे रेड कलर कॉकरोच होते हैं ना, जो इंडिया में हमारे आज बहुत ज्यादा कॉमन हो चुके हैं, पर वो इंडिया के कॉकरोचेस नहीं है, वो अमेरिकन कॉकरोचेस है। वो उसी चावल उसी गेहूं में भर भर कर इंडिया में आए और इंडिया में उन्होंने अपना रिप्रोडक्शन इतना फैला दिया, इतना फैला दिया कि यार आज हर घर में आपको कॉकरोच देखने के लिए मिल जाएगा, ऑलमोस्ट हर घर में, सही है। कॉकरोच की बात नहीं हो रही है, समझ में आई बात, ठीक है। तो पहले इतना ज्यादा हम लोग कह सकते हैं कल्टीवेशन नहीं था। अब उस कल्टीवेशन को बढ़ाया कैसे जाए, उस कल्टीवेशन को बच्चों इनहेंस कैसे किया जाए, इसी चीज को हम लोग को पढ़ना है इस लेसन में। हम लोग पढ़ेंगे बच्चों ग्रीन रेवोल्यूशन। ग्रीन रेवोल्यूशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पीरियड ऑफ टाइम था, जहां पर दो साइंटिस्ट मेनली माना जाता है फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन के लिए, एक आपके नॉर्मन बोरलॉग और एक आपके एम एस स्वामीनाथन, ठीक है। ये दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन दिया था, बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया था अपनी तरफ से, जिसकी वजह से इंडिया के अंदर जितने भी वैरायटीज थे उनकी प्रोडक्शन बढ़ पाई। समझ में आ रही बात, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा ना कि इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो टाइम बाय टाइम बढ़ती जा रही है। जब आ, हमारा आ, जब हमें आजादी मिली थी 1947 की अगर मैं बात करूं, तो उस टाइम पे हमारी जो पॉपुलेशन थी वो अराउंड 300 मिलियन थी। इंडिया की पॉपुलेशन 300 मिलियन थी। लेकिन आज के टाइम पे हमारी जो पॉपुलेशन है वो वर्ल्ड में सबसे बड़ी पॉपुलेशन है, 1.4 बिलियन के साथ साथ 1.4 या 1.46 आई गेस, सही है। तो सबसे ज्यादा पॉपुलेशन आज ही हमारी कितने हो गए, 1.4 बिलियन हो गई है। कहां 300 मिलियन थी, कहां इतने बिलियन हो गए हैं, मतलब ऑलमोस्ट 5 टू 6 टाइम हमारी पॉपुलेशन इंक्रीज हो गई है, समझ रहे हो, ठीक है, जो कि गर्व वाली बात बिल्कुल भी नहीं है, सही है। तो अब पॉपुलेशन बढ़ रही है बच्चों, पर क्या हमारे इंडिया का सरफेस एरिया बढ़ रहा है, हमारे इंडिया का जो प्रोजेक्टाइल एरिया है वो क्या वो इंक्रीज हो रहा है? बिल्कुल नहीं ना। तो हमें उतने ही एरिया में ज्यादा कल्टीवेशन करना पड़ेगा ताकि हम ज्यादा लोगों की हंगर मिटा सके, ज्यादा लोगों की भूख मिटा सके, समझ रहे हो। तो इसके वजह से हमें अपने फूड प्रोडक्शन को इनहेंस करना पड़ेगा और इसी चीज के ऊपर ये पूरा का पूरा लेसन आपका बिल्ड है, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं, आ जाओ। तो बच्चों फूड प्रोडक्शन की बात करें तो फूड पहली बात दो प्रकार के होते हैं। एक आपके प्लांट बेस्ड फूड, जिसमें आप लोग दाल खाते हो, चावल खाते हो, गेहूं खाते हो, तो आपके प्लांट बेस्ड फूड जो आपके फूड है वो इसके अंदर आ जाएंगे, ठीक है। और कुछ फूड्स होते हैं बच्चों आपके एनिमल बेस्ड फूड, जैसे आपका एग होता है, मिल्क होता है, सही है, बहुत सारे लोग मीट खाते हैं, तो ये सारी चीजें इसके अंदर आ जाएंगे, फिश हो गया, हनीज हो गया, सही है। तो there are two types of food हमारे जो कि हमारे दुनिया में मिलता है, एक आपका प्लांट बेस्ड फूड और एक आपका एनिमल बेस्ड फूड, सही है। प्लांट बेस्ड फूड की बात करें तो बच्चों कौन सा आ जाएगा, सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ देखो सीरल। सीरल मतलब क्या, आपकी जो दाल है, जो चावल है, जो गेहूं है, जितने भी दाल वाली चीजें हैं, सही है, वो किसके अंदर आएंगी? आपके सीरियल्स के अंदर आएंगी। फिर आपके फ्रूट्स आ गए बच्चों, ठीक है, जितने भी फ्रूट्स आपके बॉडी में मिलते हैं, बॉडी नहीं, आपके यहाँ पे मिलते हैं, आपके पूरी दुनिया में मिलते हैं, वो सारे के सारे फ्रूट आ गए प्लांट बेस्ड में। और लास्ट आपके वेजिटेबल्स, सही बात है। तो ये तीनों आ गए आपके प्लांट बेस्ड फूड फूड में, जो हम लोग क्या करते हैं, खाते हैं, सही है। बहुत सारे लोग एनिमल बेस्ड फूड भी खाते हैं, जैसे मीट, सबसे पहला एग्जाम्पल चिकन खाते हैं ना बहुत सारे लोग, ठीक है। उसके बाद milk, milk also plant based food, क्योंकि हमको मिल्क एनिमल से ही मिलता है ना, ठीक है। उसके बाद एग आता है, हनी आते हैं और फिशेस आते हैं, सही बात है, ठीक है। मिल्क के लिए एक बहुत ही तगड़ा एवोल्यूशन भी, रेवोल्यूशन हुआ था, जैसे ग्रीन रेवोल्यूशन होता ना, वैसे ही मिल्क व्हाइट रेवोल्यूशन भी हुआ था एक टाइम पे, ठीक है। वो भी आप लोग पढ़ेंगे, कोई बात नहीं, ठीक है, टेंशन मत लो। तो ये दो प्रकार के फूड हमें देखने के लिए मिलते हैं, एक आपके प्लांट बेस्ड फूड और एक आपके एनिमल बेस्ड फूड, सही है। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे बच्चों हमारे प्लांट बेस्ड फूड के फूड के साथ, और देखेंगे कि आखिरकार कैसे कैसे प्लांट बेस्ड फूड को क्या किया गया, इंक्रीज कराया गया कराया गया। इसकी जो डॉर्फ वैरायटी थी, डॉर्फ समझते हो ना, मैंने थर्ड लेसन में पढ़ाया था, एक टॉल और एक डॉर्फ डॉर्फ वैरायटी। तो जो डॉर्फ वैरायटी थी जिसका प्रोडक्शन इतना अच्छा नहीं था, कैसे उसे अच्छी वैरायटी बनाई गई और कैसे हमारे इंडिया में प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ, सही बात है, ठीक है। सो आ जाओ देखते हैं धीरे धीरे करके। अब देखो, प्लांट का अगर आपको प्रोडक्शन बढ़ाना है तो सबसे पहले आपको उस प्लांट की ब्रीडिंग करवानी पड़ेगी बच्चों। प्लांट ब्रीडिंग, देखो ब्रीडिंग का मतलब क्या होता है, मान लो मेरे पास एक प्लांट की ऐसी वैरायटी है जिसका प्रोडक्शन कुछ नहीं आता है यार, बहुत ही बेकार प्रोडक्शन है, ठीक है, पर वो मेरे इंडिया में सर्वाइव कर जाता है वो प्लांट। पर मान लो अमेरिका में कोई अमेरिका में कोई वहां पे फ्लावर, कोई भी वहां पे सेम चीज का, सेम स्पीशीज का वहां पे भी दूसरा कोई प्लांट उगता होगा जिसकी प्रोडक्शन बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है, पर अगर मैं उसको इंडिया में उगाऊंगा तो वो इंडिया में उगेगा ही नहीं, क्योंकि इंडिया का क्लाइमेट अलग है ना, अमेरिका से इंडिया का क्लाइमेट बहुत अलग है, तो यहाँ पे वो चीजें उगेगी ही नहीं, ऐसा मान लो, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा भैया, मैं क्या करूंगा बच्चों, उन दोनों के अंदर ब्रीडिंग करवा दूंगा, ठीक है। उन दोनों क्या करवा दूंगा, सेल्फ हम लोग कह सकते हैं क्रॉस फर्टिलाइजेशन करवा दूंगा, जिसकी वजह से उससे जो प्रोजनी मिलेगी, उससे जो उसके जो बीज मिलेंगे हम लोग को, वो बीज ऐसे होंगे जो इंडिया में सर्वाइव भी कर पाएंगे और अच्छे प्रोडक्शन भी दे पाएंगे। अब सारे बीज ऐसे नहीं हो सकते, कुछ ही बीज ऐसे होंगे, तो वो भी मुझे एग्जामाइन करना पड़ेगा कि कौन से बीज ऐसे हैं जो इंडिया में क्या कर सकते हैं, सस्टेन कर सकते हैं और जिनके अंदर अच्छा प्रोडक्शन हमको मिल सकता है। आगे चल के मैं उसी टाइप के ऑर्गेनिजम्स को क्या करूंगा, उसी टाइप के प्लांट को आगे ज्यादा उगाऊंगा। समझ में आ रही है? तो इसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, it is a plant breeding. समझ में आई बात, ठीक है, it is a plant breeding. तो सबसे पहला देखो, प्लांट ब्रीडिंग में सबसे पहला काम क्या है, सबसे पहला काम है बच्चों कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी। आप जिस भी प्लांट का, जिस भी स्पीशीज के प्लांट का ब्रीडिंग करवाना चाहते हो, सबसे पहले आपके पास उन सारे प्लांट की जितनी भी स्पीशीज है ना वो अवेलेबल होने चाहिए। समझ रहे हो? मान लो अमेरिका में कोई उगता है, ताइवान में कोई उगता है, थाईलैंड में कोई उगता है, तो वो सारी चीजें आपके पास होनी चाहिए कि भैया ये ये वैरायटी की ये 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 स्पीशीज है मेरे पास। सही बात है। उसके बाद तो आपको क्या करना है, you have to evaluation and selection of the plant. अब आपको सिलेक्ट करना, मान लो आपके पास चार स्पीशीज, चार अलग अलग प्लांट है, सपोज, सपोज मान लो आपके पास एक ये प्लांट है, एक ये प्लांट है, एक ये प्लांट है, ठीक है। ये मान लो ये इंडिया का है, ये ताइवान का है, ये अमेरिका का है, ऐसा मान लो, ऐसे बहुत सारे वैरायटी है। अब आपको चूज करना है कि आपको अपनी वैरायटी के साथ कौन से दूसरे वैरायटी, वैरायटी का प्लांट को क्रॉस करवाना है, सही है। तो आपको चूज करना है भैया कि किसका प्रोडक्शन ज्यादा है। मान लो अमेरिका वाले का प्रोडक्शन ज्यादा है तो आप क्या करोगे, इसका और अपने इंडिया वाले का क्या करवाओगे, क्रॉस करवाओगे। जब इसका क्रॉस करवाओगे तो इसके बहुत सारी प्रोजेनी मिलेगी, बहुत सारे मान लो सीड्स मिले, सही है। अब इसमें एक सीड ऐसा हो सकता है जिसका जो ऐसा सीड हो सकता है बच्चों जो इंडियन एनवायरनमेंट में इवॉल्व भी हो जाए, इंडियन एनवायरनमेंट में ग्रो भी हो जाए और जिसका प्रोडक्शन भी अच्छा हो। तो आप क्या करोगे, इसी चीज को यहाँ पे डिस्कवर करोगे, सही है। वही चीज मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, ध्यान से पढ़ोगे तो वही चीज मैंने यहाँ पे लिखी हुई है। क्या बोला मैंने, सेकंड क्या था अपना, evaluation and selection of the plant. आप क्या करोगे, सिलेक्ट करोगे भैया कौन सा प्लांट आपको क्या करना है, हाइब्रिड करवाना है। उसके बाद cross hybridization among the selected plant, ठीक है। अब ये हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, मैंने आप लोग को ऑलरेडी थर्ड वाले लेसन में पढ़ाया हुआ है। हाइब्रिडाइजेशन का मतलब क्या होता है, समझ में आ रही बात, ठीक है। सो हाइब्रिडाइजेशन हम लोग सीखेंगे अभी, अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा हाइब्रिडाइजेशन। अभी इतना समझ लो कि हाइब्रिडाइजेशन क्या करना है आप लोगों को, दो अलग अलग सिलेक्टेड प्लांट्स के बीच में करना है। जो भी प्लांट आपने सिलेक्ट किया है उनके अंदर आपको हाइब्रिडाइजेशन करवाना है। अब एक वैरायटी अलग है, दूसरी वैरायटी अलग है, दोनों अलग अलग वैरायटी में क्या करना है आप लोग को, हाइब्रिडाइजेशन करवाना है। What is mean by hybridization, let's discuss. Suppose hybridization, अब हाइब्रिडाइजेशन होता क्या है, मान लो आपके पास एक इंडियन ब्रीड है, इंडियन वैरायटी है, ब्रीड नहीं कहेंगे हम लोग, इंडियन वैरायटी है प्लांट की। मान लो हम लोग राइस का एग्जांपल ले रहे हैं, ठीक है, राइस पढ़ रहे हैं, तो हमारे पास एक राइस की इंडियन वैरायटी है। सपोज ये एक राइस का प्लांट है और यहाँ पे, यहाँ पे मान लो एक फ्लावर लग रहा है। Suppose this is a flower. अब फ्लावर के पास एक आपका फीमेल पार्ट होगा और एक क्या होगा आपका मेल पार्ट, सही बात है, ये इंडियन वैरायटी है। सिमिलरली यहाँ पे, यहाँ पे एक अमेरिकन वैरायटी है मान लो, ठीक है, जिसके साथ आपको क्रॉस करवाना है। मान लो आपने अमेरिकन वैरायटी को सिलेक्ट किया है और अब आपको अमेरिकन वैरायटी से क्रॉस करवाना है। तो सपोज, सपोज ये एक अमेरिकन वैरायटी है और ये इसका फ्लावर है, इसमें भी मेल पार्ट हो सकता है और फीमेल पार्ट हो सकता है, समझ रहे हो। ये डिपेंड करता है आप कौन से टाइप का प्लांट ले रहे हो। हर प्लांट में अलग अलग प्रकार के फ्लावर होते हैं ना, सही है। हम लोग ने पढ़ा है ना भैया कि फ्लावर्स बाइसेक्सुअल भी हो सकते हैं, फ्लावर्स यूनिसेक्सुअल भी हो सकते हैं, यूनिसेक्सुअल प्लांट भी हो सकते हैं, सही है। तो मान लो ये दोनों बाइसेक्सुअल प्लांट है। अब आपको दोनों के अंदर क्या करवाना है, हाइब्रिडाइजेशन करवाना है। हाइब्रिड मतलब क्या, दो अलग अलग ऑर्गेनिज्म से एक आपको प्रोजेनी बनवानी है। तो ऐसा कैसे होगा, सबसे पहले आप क्या करोगे, देखो सबसे पहले आप क्या करोगे, अब इसके पास भी एंथर है, इसके पास भी इसका मेल पार्ट है, तो इसका मेल पार्ट इसी को ना फर्टिलाइजेशन करवा दे, इसका मेल पार्ट के जो पोलन ग्रेन है वो इसी के ऊपर ना गिर जाए, सेल्फ पॉलिनेशन ना हो जाए, इसको प्रिकॉर करने के लिए आप सबसे पहले क्या करोगे, इसके जो मेल पार्ट होंगे ना बच्चों, जब ये प्लांट मैच्योर नहीं हुआ होगा उसी टाइम पे इसके जो मेल पार्ट होंगे ना, आप क्या करोगे, उसे कट कर दोगे। ठीक है, जो मेल पार्ट है उसे क्या कर दोगे आप, कट कर दोगे। सही है। तो सबसे पहला स्टेप आपने क्या किया, कट कर दिया एंथर को। First step is known as emasculation. Emasculation, ठीक है। ईमैस्कुलेशन मतलब क्या है कि सबसे पहले आप एंथर को कट कर दो, जिसका मेल पार्ट है उसे क्या कर दो, कट कर दो। सबसे पहला ईमैस्कुलेशन। फिर नेक्स्ट पार्ट आप क्या करो भैया, अब अगर मैंने मान लो इसका एंथर कट कर दिया, बाहर से कोई दूसरा पोलन ग्रेन ऐसे उड़ते उड़ते, दूसरा ऐसे पोलन ग्रेन बच्चों ऐसे उड़ते उड़ते मान लो इसके ऊपर आके लग सकता है ना, ठीक है, दूसरा भी कोई पोलन ग्रेन इसके ऊपर आके लग भी सकता है। तो नेक्स्ट आप क्या करने वाले हो, next you have to bag it. आपको क्या करना पड़ेगा, इसे एक बैग से बंद करना पड़ेगा। समझ में आ रही बात, ठीक है। तो नेक्स्ट यू हैव टू क्या करना पड़ेगा आपको, इसे एक बैग से, जस्ट अ सेकेंड, आपको क्या करना पड़ेगा, एक यहां पे ऐसे बैग लगाना पड़ेगा, ठीक है, एक यहां पे आपको, हाँ अब सही है, कभी कभी ना बात नहीं सुनता मेरी, ठीक है। तो एक आपको यहाँ पे ऐसे बैग लगाना पड़ेगा, समझ रहे हो, एक आपको ऐसे बैग यहाँ पे बांधना पड़ेगा। सही बात है। जब आप यहाँ पे एक बैग लगा दोगे, प्लास्टिक का बैग लगा दोगे, अब आपने क्या किया, प्रिकॉर कर दिया कि बाहर का भैया चलो कोई भी पोलन ग्रेन आके इसके ऊपर नहीं गिर सकता। अगर बाहर का कोई पोलन ग्रेन आके ऊपर ऐसे गिर जाता तो भैया हम अपना काम कैसे कर पाते। तो दूसरा स्टेप क्या किया आपने, बैग लगा दिया। So this step is bagging, simple. First is emasculation, second क्या है, बैगिंग। ये हम लोग क्रॉस फर्टिलाइजेशन पढ़ रहे हैं इनडायरेक्टली, यानी हाइब्रिडाइजेशन पढ़ रहे हैं, सही है। नेक्स्ट, जैसे ही आपका ये प्लांट मैच्योर हुआ, आपने क्या किया, इस बैग को हटाया, इस बैग को हटाया यहां से, और ये जो इस, इसका जो पोलन ग्रेन था, मान लो ये वाला जो इसके पास कुछ पोलन, पोलन ग्रेन बना होगा, तो आपने क्या किया, इसका पोलन ग्रेन उठाया और इसके ऊपर डाल दिया, सही है, इसका पोलन ग्रेन उठाया इसके ऊपर डाल दिया। अब मान लो इसका पोलन, पोलन ग्रेन आपने इसके ऊपर डाला, फिर भी अगर कोई दूसरा पोलन ग्रेन इसके ऊपर पड़ गया तो उसका फर्टिलाइजेशन भी हो सकता है, चांसेस है ना। सो, आप क्या करोगे, जैसे ही आपने इसका पोलन ग्रेन इसके ऊपर डाला, then you rebag it, इसको क्या कर दोगे आप, वापस एक बैग लगा दोगे, वापस व्हाइट से बनाते चलो। आप क्या करोगे भैया, वापस क्या करोगे, एक इसके ऊपर बैग वापस लगा दोगे ताकि कोई दूसरा पोलन ग्रेन इसके ऊपर आकर ना अटैक कर जाए। सही बात है। अब आपने जो चाहा था, आपने जो चाहा था वही वैरायटी आपने क्या की है, इसके ऊपर डाली है। So it is a cross pollination, दो अलग अलग वैरायटी के प्लांट का पॉलिनेशन हुआ है। एंड अगर जो पॉलिनेशन हो रहा है वो दो अलग अलग प्लांट का हो रहा है, हम लोग कह सकते हैं दो अलग अलग वैरायटी, दो अलग अलग स्पीशीज के प्लांट का, स्पीशीज तो नहीं कह सकते, हाँ, दो अलग अलग वैरायटी के प्लांट का कह सकते हैं। सो इनसे जो आगे चल के बीज बनेंगे, इनसे जो आगे चल के बीज बनेंगे बच्चों, दीज बीज आर हाइब्रिड बीज, ठीक है। ये क्या हो जाएंगे बच्चों, हाइब्रिड बीज होंगे। इसी पूरी प्रोसेस को हम लोग हाइब्रिडाइजेशन बोलते हैं, हाइब्रिडाइजेशन। अब मान लो इसमें से कोई ऐसा, अब हमको क्या करना पड़ेगा, इसको एग्जामिन करना पड़ेगा। सारे के सारे अच्छे नहीं हो सकते। मान लो किसी के पास बेकार प्रॉपर्टी भी हो, किसी के पास अच्छी प्रॉपर्टी भी हो, तो आप क्या करोगे, इसमें से सबको उगा दोगे और देखोगे कि भैया किसके पास आपको अच्छी वाली, आपको प्रॉपर्टीज, अच्छे वाले कैरेक्टरिस्टिक्स मिलने वाले हैं। मतलब कोई ऐसा बीज होगा जो इंडियन कंडीशन में भी सर्वाइव कर सकता है, पर ठीक है उसके पास प्रोडक्शन भी क्या होगा, अच्छा होगा। सही बात है। तो यह है हमारा हाइब्रिडाइजेशन। क्लियर है, थर्ड पॉइंट क्लियर है। फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है बच्चों, फोर्थ पॉइंट क्या कहता है, selection and testing of superior combination. देखो यही मैंने आप लोगों को समझाया, हमको चार पांच कॉम्बिनेशन मिले, चार पांच अलग अलग वैरायटी मिले। अब हम क्या करेंगे, इन सबको उगाएंगे और सबको टेस्ट करेंगे कि भैया कौन सा सुपीरियर है और कौन सा इंफीरियर है, किसके पास ज्यादा अच्छे कैरेक्टर है और किसके पास अच्छे कैरेक्टर इतने नहीं है। सही बात है। सो फोर्थ पॉइंट क्या हो जाएगा अपना, selection of selection and testing of superior recombination. बात समझ में आ रही है, ठीक है। और लास्ट स्टेप अपना क्या हो जाएगा, testing, release and commercialisation of the new cultivator. मतलब मान लो आपको एक अच्छी स्पीशीज मिल गई, आपको एक सुपीरियर स्पीशीज मिल गई, सही है, जो इंडिया में भी क्या कर सकता है, अच्छे से कल्टीवेशन हो सकता है, जिसका इंडिया में भी अच्छे से वो रह सकती है, इंडिया में भी अच्छे से उग सकती है इंडियन एनवायरनमेंट में, और उसका प्रोडक्शन भी बहुत ज्यादा है। मान लो आपको एक ऐसी स्पीशीज मिल गई with the help of this process, तो आप क्या करोगे भैया, उसको बहुत जगह फैला दोगे, मतलब उसके जो भी प्रोजनी आएंगे ना उसको हर जगह बांट दोगे, बोलेंगे भैया ये वाला उगाओ, ये उगाओ, समझ, जिसके वजह से आपको ज्यादा प्रोडक्शन होगा। सो टेस्टिंग करना है आपको उसका, रिलीज करना है आपको उसको publicly, and you have to commercialise it. Commercialise मतलब क्या है कि आपको सबको बताना है, सबको दिखाना है कि ये स्पीशीज के अंदर ये ये अवेलेबिलिटी है, ये ये चीजें हैं जिससे आप क्या कर सकते हो, अच्छा प्रोडक्शन ले सकते हो। समझ रहे हो। तो this is the plant breeding. ये आपका क्या है, प्लांट ब्रीडिंग का तरीका है जिससे आप ज्यादा कल्टीवेशन करा सकते हो। समझ में आ रही है बात? चलो आ जाओ नेक्स्ट चले बच्चों, हाइब्रिडाइजेशन हो गया। नेक्स्ट चले बच्चों ग्रीन रेवोल्यूशन। अब बात हम लोग करेंगे ग्रीन रेवोल्यूशन के। देखो ये बात है 1947 की, जैसा मैंने आपको एग्जांपल दिया था शुरू में ही बताया था। 1947 की बात है बच्चों, जब हमें इंडिपेंडेंस मिली थी तब हमारे कंट्री का पॉपुलेशन था बच्चों 300 मिलियन, समझ रहे हो, 300 मिलियन ऑलमोस्ट हमारे कंट्री का पॉपुलेशन था, सही है। उसके बाद ध्यान से सुनेंगे, उसके बाद अगर फ्लैश थोड़ा आगे करो, ठीक है, और बात करते हैं हम लोग 2023 की, आज की बात करते हैं, या फिर आज 23 चला गया, 24 लग गया, सही है ना, नया न्यू ईयर आ गया, ठीक है। तो आज हम लोग बात करें तो ऑलमोस्ट इंडिया की पॉपुलेशन 1.4 बिलियन हो चुकी है, जो कि दुनिया में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है किसी भी कंट्री की, सही बात है।
अब अगर आप देखोगे बच्चों इस पॉपुलेशन में तो ऑलमोस्ट फाइव टू सिक्स टाइम का आपको गैप देखने के लिए मिल रहा है। गैप मतलब इंक्रीमेंट देखने के लिए मिल रहा है फाइव टू सिक्स टाइम्स का, सही बात है। पर अगर इस टाइम के अगर मैं प्रोडक्शन की बात करूं इस टाइम पे, तो भैया हमारे पास कुछ नहीं था खाने के लिए, बहुत ही कम कल्टीवेशन था। मतलब जो अंग्रेज थे जो हम पे राज कर रहे थे उस टाइम पर, सही है, उन्होंने एग्रीकल्चरल फील्ड में बहुत ही ध्यान, मतलब समझ लो ध्यान ही नहीं दिया था, कुछ ध्यान नहीं दिया था और बस लोगों से लगान लेते रहते थे भैया, अपने ही फायदा देखते थे, सही है। तो उस टाइम पे हमारा जो एग्रीकल्चरल फील्ड था वो बहुत ही कमजोर था, जिसके वजह से हमारे इंडिया में आ, खाना नहीं मिलता था लोगों को। ये 300 मिलियन पीपल है, इनको तक खाना नहीं मिलता था, समझ रहे हो। तो हमें बाहर से खाना इंपोर्ट करवाना पड़ता था, हर साल अमेरिका से, हर साल ब्राजील से, अलग अलग देशों से हमें क्या करना पड़ता था, चीजें इंपोर्ट करनी पड़ती थी, जिसमें बहुत पैसा लगता था। सही बात है, फॉरेन रिजर्व चाहिए ना भैया, आपके पास पैसा चाहिए आपकी कंट्री के पास, ताकि आप बाहर से खाना मंगा सको और लोगों में बांट सको, सही बात है, जिसकी वजह से लोग भूखे ना मरे। उस टाइम पे बहुत ही बड़ा ड्रॉट भी आया था, सही है, काफी बहुत ज्यादा सूखा पड़ गया था, कल्टीवेशन ही नहीं हो रही थी। तो इंडिया का क्लाइमेट देखो, इंडिया क्लाइमेट बहुत हार्श है, इंडिया क्लाइमेट कभी भी चेंज हो जाता है, सही है। तो इस क्लाइमेट में ज्यादा प्लांट सर्वाइव नहीं कर पा रहे थे, उस समय की बात है। तो वहां पे बच्चों दो साइंटिस्ट थे, दो साइंटिस्ट थे, एक मैंने यहाँ पे नाम लिखा हुआ है, एक आपके नॉर्मन बोरलॉग और एक थे एम एस स्वामीनाथन, ठीक है। ये दो साइंटिस्ट थे, इन्होंने यार सोचा कि हम क्या कर सकते हैं, कैसे हम इंडिया की जो वैरायटीज है उसे इंक्रीज किया जाए, सही है। So they took Indian variety and they do plant breeding, ठीक है। उन्होंने क्या किया, प्लांट ब्रीडिंग करवाया अलग अलग स्पीशीज से, अलग अलग देशों की स्पीशीज से, जिनमें उनको एक सुपीरियर क्वालिटी प्लांट मिला होगा, सही बात है, उनको कुछ ना कुछ प्लांट्स मिले होंगे, समझ रहे हो, ठीक है। सो उस टाइम पे 1947 से लेकर 1960 तक उन्होंने ये काम किया। ग्रीन रेवोल्यूशन आपका कब तक चला था, 1960 तक चला था। तो उसके बाद हमको इतनी अच्छी अच्छी वैरायटीज मिलने लगी जो हमारे इंडिया में कल्टीवेशन होने लगा, जिसकी वजह से देखो पहले हम लोग खाना बाहर से इंपोर्ट कर रहे थे क्योंकि भैया हमारे पास खाना ही नहीं था खाने के लिए। अब हम इंपोर्ट तो बंद कर दिए, सही है, क्योंकि हमारे पास अच्छा कल्टीवेशन होने लगा, उल्टा हम एक्सपोर्ट करने लगे बच्चों, समझ रहे हो। आज हमारे पास इतना ज्यादा गेहूं है, इतना ज्यादा चावल हम हम कल्टीवेट करते हैं कि हम एक्सपोर्ट करते हैं दूसरी कंट्रीज को, समझ रहे हो। तो ये ग्रीन रेवोल्यूशन कितना ज्यादा सक्सेसफुल हुआ, सही है। तो इसमें किया क्या गया था बच्चों, किया था improve semi dwarf variety of India. हमारे इंडिया की जितनी भी सेमी डॉर्फ वैरायटी थी, डॉर्फ समझते हो ना, ऐसी वैरायटीज जो कि रिसेसिव है, जिसके पास रिसेसिव जीन है, जो अच्छे से खुद को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा, ऐसे जीन को हम लोग क्या किए, इंप्रूव किए, उसे आ, हम लोग कह सकते हैं अच्छे जीन से उसको रिप्लेस किया, और जिसकी वजह से हमारा प्रोडक्शन काफी ज्यादा हो गया, सही बात है। जिसकी वजह से आज हम हम जो जितने भी राइस हैं, जितने भी गेहूं हैं, चावल है, ये सब क्या करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं बाहर के देशों को, समझ रहे हो। पहले इंपोर्ट कराना पड़ता था, आज हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे हैं।
समझ लो। So it is about green revolution. एक और है आपको दिया जाता है, वीट की बात करें अगर हम लोग, गेहूं की बात करें स्पेशली, ठीक है, तो पहले 1947 के समय हमारा जो कल्टीवेशन था वीट का वो एक मिलियन केजी था। एक मिलियन केजी तक हम लोग क्या कर पाते थे, कल्टीवेशन कर पाते थे। पर बैक टू 1960, 1960 आते आते तक, ठीक है, हमारा कल्टीवेशन कितना हो गया बच्चों, 75 मिलियन केजी। कितने हो गए, 75 मिलियन केजी। तो देख रहे हो ऑलमोस्ट 75% का इंक्रीमेंट, समझ रहे हो, इतना बूस्ट देखने के लिए मिला with the help of green revolution. So there is a scientist called Norman Borlaug, ठीक है, ये कहाँ गए थे, मैक्सिको में गए थे। मैक्सिको में एक जगह है जिसका नाम क्या है, international centre for wheat and rice improvement. एक जगह है, एक एसोसिएशन है, international centre for wheat and rice improvement. तो वहां मैक्सिको की वैरायटी और इंडियन वैरायटी को उन्होंने क्या किया, क्रॉस करवाया, जिसकी वजह से कुछ नई वैरायटीज वहां पे डेवलप हुई। उन नई वैरायटीज का कुछ नाम मैंने यहाँ पे दिया हुआ है। एक है बच्चों सोनालिका और एक है बच्चों कल्याण सोना, ठीक है, दो वैरायटी है, एक सोनालिका और एक कल्याण सोना, सही है। तो दोनों जो वैरायटी है देखो उसमें सोना सोना आ रहा है, एक सोनालिका और एक कल्याण सोना, दोनों में सोना सोना आ रहा है, सही है। और सोना हल्का सा येलो कलर का होता है ना, और अगर आप वीट देखोगे तो वीट भी हल्का सा येलो कलर का होता है, सही है। अब ये क्यों बता रहा हूं मैं, तो क्योंकि तुम लोग याद रख सकते हो इस चीजों से, थोड़ा सा याद करने का टेक्निक है ये, सही है, कि आपका जो वीट है वो हल्का सा येलो कलर का होता है, तो सोना नाम याद हो जाएगा इससे। तो एक सोनालिका और एक कल्याण सोना, तो दो वेराइटीज है आपके वीट के। क्लियर है, हो जाएगा ये, ये हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है बच्चों राइस की बात करेंगे। राइस की बात करें अगर हम लोग तो दो वेराइटीज थे राइस की। एक थे बच्चों आपका I R eight. I R eight कहां से लिया था, फिलीपींस से लिया था, ठीक है। I R eight कहां से लिया गया था, फिलीपींस की वैरायटी थी। क्या नाम है इसका, इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है आपके फिलीपींस में। तो वहां से एक वैरायटी ली गई थी आपके, जिसका नाम क्या है, I R eight. और ताइवान में एक इसकी स्पीशीज थी ताइचैंग नेटिव वन, ठीक है, ताइचैंग नेटिव वन करके एक ताइवान की स्पीशीज थी। जब इन दोनों स्पीशीज के बीच में हाइब्रिडाइजेशन हाइब्रिडाइजेशन की गई तो यहां से बनी दो स्पीशीज, एक थी आपकी जया और एक थी आपकी रत्ना, समझ रहे हो, एक जया और एक रत्ना, ये दो स्पीशीज बनी आपके राइस की। राइस आ, राइस लिख दिया, ठीक है। तो राइस की दो स्पीशीज बनी जो कि क्या है, सुपीरियर क्वालिटी की स्पीशीज है, जिससे आप क्या कर सकते हो, ज्यादा अच्छा प्रोडक्शन करवा सकते हो। और तो और हमारे कंट्री में गोल्डन राइस भी डेवलप किया गया, सही है। गोल्डन राइस का पर्पस क्या है, देखो गोल्डन राइस हल्का सा येलो कलर का होता है। येलो कलर क्यों होता है वो, क्योंकि उसके अंदर ना बीटा कैरोटीन की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होती है, उसके अंदर बीटा कैरोटीन भर भर के होता है। अब बीटा कैरोटीन येलो कलर का होता है, दैट्स वाई वो राइस हमको किसका दिखता है, येलोइश दिखता है, इसलिए हम लोग उसको गोल्डन राइस बोलते हैं। अब बीटा कैरोटीन क्या करेगा हमारे बॉडी में, देखो बीटा कैरोटीन बच्चों प्रिकर्सर है विटामिन ए का, सही है, विटामिन ए का प्रिकर्सर है। तो हमारे बॉडी में जब बीटा कैरोटीन जाएगा तो वो ऑटोमेटिकली, ऑटोमेटिकली मतलब जब वो सेल के अंदर जाता है ना, तो सेल क्या करते हैं, उस बीटा कैरोटीन को कन्वर्ट कर देते हैं किसमें, विटामिन ए में कन्वर्ट कर देते हैं, सही बात है। तो हमें क्या मिल जाएगा, vitamin A with the help of that beta carotene, सही है। तो पहले हमको अगर इतना चावल खाना पड़ रहा था विटामिन ए के लिए, अगर हम इतना सा भी चावल खाएंगे तो हमको same concentration of vitamin A मिल जाएगा with the help of golden rice, सही है। तो golden rice is also product of this hybridization. और हम लोग कह सकते हैं बायोटेक्नोलॉजी। बायोटेक्नोलॉजी क्या होता है नेक्स्ट लेसन में हम लोग सीखने वाले हैं, ठीक है। बायोटेक्नोलॉजी थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन देता हूँ, थोड़ी सी चीज बता देता हूँ क्योंकि लेसन में काम आएगा। बायोटेक्नोलॉजी का मतलब होता है बच्चों, देखो आप किसी भी एक जीन को, जो भी जीन आपको चाहिए, मान लो आ, मुझे कोई ऐसा जीन पसंद आ रहा है किसी दूसरा ऑर्गेनिज्म में, मान लो एक फायरफ्लाई है, फायरफ्लाई समझते हो जुगनू, ठीक है। अब जुगनू क्या करता है, रात को चमकता है, रात को तो नहीं दिन, दिन भर चमकता है वो, पर दिखता हम लोगों को रात को है वो सिर्फ, तो जुगनू ऐसे चमकता है, सही है। अब उसके पास इसका मतलब क्या है, उसके पास बायोल्यूमिनेंस की कोई ना कोई उसके पास जीन होगा, कोई ना कोई ऐसा जीन होगा जो प्रोटीन इस टाइप का बायोल्यूमिनेंस वाला बना रहा होगा, जिसकी वजह से वो बायोल्यूमिनेंस कर पा रहा है, मतलब चमक पा रहा है रात को, सही है। तो अगर एज अ साइंटिस्ट मैं क्या चाहता हूं कि मैं इस बायोल्यूमिनेंस वाले जीन को निकाल के इस इस पर्सन के, इस पर्सन तो नहीं, उस जुगनू के बॉडी से बायोल्यूमिनेंस वाला जीन निकाल कर मैं किसी प्लांट में डाल दूं, सही है। अगर उस जीन को निकाल के मैं किसी प्लांट में डाल दूं, अब प्लांट के अंदर गया, प्लांट के सेल मल्टीप्लाई होंगे तो वो जीन भी मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि जीन क्या एक पार्ट ऑफ डीएनए ना, तो डीएनए भी मल्टीप्लाई होता है तो जीन भी मल्टीप्लाई होगा, तो प्लांट के हर पार्ट में वो जीन पहुंच जाएगा। और अगर जीन है तो जीन से आरएनए बनेगा, आरएनए से डीएनए बनेगा, सॉरी आरएनए से प्रोटीन बनेगा, सही है। तो अगर प्रोटीन बनेगा मतलब बायोल्यूमिनेंस वाला जो प्रोटीन है वो इस प्लांट के अंदर भी बन सकता है, सही है। तो इसका मतलब जो प्लांट है वो भी रात में ऐसे चमचमा सकते हैं, सही बात है, ठीक है। अब आपको लग रहा होगा कि सर ये क्या बोल रहे हैं, प्लांट थोड़ी ऐसे चमका चमचमा सकते हैं। एक्चुअल में ये हो चुका है बच्चों, इट इज रियल, साइंटिस्टों ने ऑलरेडी किया हुआ है। फायरफ्लाई के जीन को उन्होंने टोबैको के प्लांट में डाला था, जिसके वजह से टोबैको का प्लांट ग्लो कर रहा था रात को, समझ रहे हो। So it is a part of biotechnology, सही है, समझ में आई बात, ठीक है। सो ऐसा ही कुछ हम लोग यहाँ पे भी कर रहे हैं, बट हम यहाँ पे प्लांट प्लांट का ही कर रहे हैं, प्लांट प्लांट का खेल, उसके अंदर ही हाइब्रिडाइजेशन करवा दे रहे हैं। तो यहाँ से कुछ वेराइटीज निकल रही है, एक है आपकी जया और एक है आपका रतना, दोनों ऐसा लग रहा है देखो इंडिया की किसी फीमेल का नाम हो, किसी लड़की का नाम हो, ठीक है। सो नेक्स्ट बच्चों चलते हैं शुगर केन के बारे में। आप देखो शुगर केन की ना बच्चों दो वेराइटीज है, एक जो नॉर्थ इंडिया में पाई जाती है और एक जो साउथ इंडिया में पाई जाती है, सही है। नॉर्थ इंडिया की जो वेराइटीज होती है शुगर केन की, वो जनरली ना उसका जो स्टेम होता है वो बहुत ही पतले होते हैं, ठीक है, पतले पतले स्टेम वाले होते हैं और जिसके अंदर शुगर कंटेंट इतना ज्यादा नहीं होता, सही है। तो दो वेराइटीज है, और एक है बच्चों साउथ इंडिया वाली जिसका स्टेम बहुत ही मोटा होता है और उसके अंदर शुगर कंटेंट बहुत ही ज्यादा होता है, सही है। तो दोनों स्पीसीज के मैंने नाम दिए हुए, एक है आपका बच्चा सैकरम बारबेरी, ये आपका नॉर्थ इंडिया से बिलोंग करता है।
is from North India, सही है। अब इसका डिसएडवांटेज क्या है भैया, इसका जो स्टेम है, जो स्टेम है वो बहुत ही ज्यादा थिन होता है, जिसकी वजह से लो शुगर कंटेंट। अब देखो पानी भी उतना ही लग रहा है इसको, सही है, जगह भी उतना ही ले रहा है, पर हमको कल्टीवेशन कम मिल रहा है। वही एक वैरायटी होती है बच्चों जिसका नाम है सचरुन ऑफिसरिम, ये कहाँ की है, साउथ इंडिया की है, सही है। अब इसके पास क्या, साउथ इंडियन नहीं, साउथ इंडिया की है। अब इसके पास क्या एडवांटेज है भैया, इसका बहुत ही थिक स्टेम होता है, जिसके वजह से हाई हाई शुगर कंटेंट इसके अंदर होता है, सही है। तो साइंटिस्टों ने क्या किया, इन दोनों का हाइब्रिडाइजेशन करवा दिया। जब इन दोनों का हाइब्रिड बना, जब इन दोनों का हाइब्रिड बना तो वहां से कुछ वैरायटीज निकल के आई, जैसे ओ फोर वन नाइन, एक है ओ फोर टू वन और एक है ओ आपकी फोर फाइव थ्री, ठीक है। ये कुछ वैरायटीज हैं, these are the superior varieties. अब इनका फायदा क्या है, कुछ बच्चे पूछेंगे कि सर मतलब क्या था ये सब हाइब्रिडाइजेशन करने का, सिंपल सी आप साउथ इंडिया वाली वैरायटी को नॉर्थ इंडिया में उगा देते, सही है, तो ये वैरायटी यहाँ पे भी उग जाती है और नॉर्थ इंडिया में भी ब्रॉड ब्रॉड प्लांट मिल जाते हैं। एक्चुअली ऐसा नहीं है बच्चों, ये वाली जो स्पीशीज है ये इंडिया नॉर्थ इंडिया में उग ही नहीं पाती, समझ लो। नॉर्थ इंडिया के क्लाइमेट के वजह से, जो क्लाइमेट है जिस हिसाब का, वहां पे ये स्पीशीज उग ही नहीं सकती, समझ लो, जिसकी वजह से हमको क्या करवाना पड़ा, हाइब्रिड बनाना पड़ा एंड कुछ ऐसे स्पीशीज बनाने पड़े जो दोनों जगह उग सकती है, यहाँ पे भी उग सकती है और साउथ इंडिया में भी उग सकती है, और इसका जो स्टेम होता है वो भी ज्यादा ब्रॉड होता है, इनसे भी कंपेरिजन में ज्यादा ब्रॉड होता है, जिसकी वजह से इसके अंदर ज्यादा शुगर कंटेंट आपको देखने के लिए मिलेगा। क्लियर है, समझ में आ गया, समझ में आ गया, क्लियर है। चलो लेट्स, अब नेक्स्ट क्या है बच्चों, plant breed and for the development resistant. अब देखो अभी तक हम लोग ने जितनी भी प्लांट की ब्रीडिंग करवाई है वो सब कुछ प्रोडक्शन के लिए करवाई है कि भैया हमारा प्रोडक्शन बढ़ जाए, हम छोटे से जगह पे ज्यादा चीज कैसे प्रोड्यूस कर पाए, उस चीज के लिए की है। But there are some breeding for disease resistant, मतलब हम कुछ ऐसी ब्रीडिंग भी करवाते हैं जिसकी वजह से हमारा एक प्लांट बच्चों डिजीज रेजिस्टेंट हो जाए, सही बात है, मतलब उसको कोई दूसरी बीमारियां ना लगे। जैसे हम लोग ने बहुत फेमस एग्जाम्पल पढ़ते थे बीटी कॉटन का, सही है, ये हम लोग पढ़ेंगे बायोटेक्नोलॉजी में। बीटी कॉटन का एक बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है। बीटी कॉटन में होता क्या, देखो नॉर्मल कॉटन के जो प्लांट होते थे पहले, उसके अंदर एक कीड़े लग जाते थे जिसको हम लोग कहते थे कॉटन बॉल वॉर्म, ठीक है, कॉटन बॉल वॉर्म करके कीड़े लगते थे जो ऑलमोस्ट 70% ऑफ प्रोडक्शन खा जाते थे सर, समझ रहे हो, 70% प्रोडक्शन कॉटन का सिर्फ बॉल वॉर्म खा जा रहे हैं, समझ रहे हो। तो बहुत दिक्कत की बात है भैया हमारे लिए, हमारा प्रोडक्शन बहुत कम हो रहा है। तो साइंटिस्टों ने क्या देखा, उन्होंने एक बैक्टीरिया देखा, एक बैक्टीरिया की कैरेक्टरिस्टिक्स देखी, बैक्टीरिया के अंदर उस बैक्टीरिया का नाम था बैसिलस थुरिंगिएंसिस, ठीक है। तो बैसिलस थुरिंगिएंसिस क्या करता था, उसके पास एक जीन था जिसे हम लोग क्राई जीन बोलते थे। अब क्राई जीन आगे चल के क्राई प्रोटीन बनाएगा, सही बात है, जीन आगे चल के प्रोटीन बनाते हैं ना आरएनए के थ्रू, तो क्राई जीन आगे चल के क्राई प्रोटीन बनाता था। और क्राई प्रोटीन बच्चों इन हम लोग कह सकते हैं इनएक्टिव टॉक्सिन है उस बैक्टीरिया की बॉडी में, जिस बैक्टीरिया की हम लोग बात कर रहे हैं उसके बॉडी में वो इनएक्टिव टॉक्सिन है, जहर है पर वो इनएक्टिव है। पर जैसे ही उस बैक्टीरिया को कोई दूसरा बैक्टीरिया खाता था, कोई बड़ा बैक्टीरिया खा जाता था, तो जैसे ही वो जैसे ही वो बैक्टीरिया दूसरे ऑर्गेनिज्म की बैक्टीरिया में बॉडी में जाता था, तो उसका वो जो इनएक्टिव टॉक्सिन यानी क्राई प्रोटीन जैसे ही उस दूसरे बैक्टीरिया की गट में जाता था, गट का टेम्परेचर, गट, गट का जो नेचर था वो अल्कलाइन नेचर होता था बैक्टीरिया का, सही है, जिसके वजह से अल्कलाइन नेचर की वजह से वो इनएक्टिव टॉक्सिन एक्टिव टॉक्सिन में कन्वर्ट हो जाता था और वो जो खाने वाला बैक्टीरिया था वो भी मर जाता था, समझ रहे हो। तो बैसिलस थुरिंगिएंसिस बोलता था भैया तू मुझे खाएगा तो मैं तो मरूंगा लेकिन तेरे को लेके मरूंगा, सही बात है। तो ये बहुत ही मजेदार प्रॉपर्टी मिली साइंटिस्टों को। तो उन्होंने क्या किया, इस जीन को कॉटन के अंदर डाल दिया। अब कॉटन के प्लांट को कोई भी बैक्टीरिया खाता तो उसकी डेथ हो जाती, सही बात है, ठीक है। सो एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है। अब ये तो भैया एग्जाम्पल है आपके, ये तो एग्जाम्पल है आपके बीटी कॉटन बायोटेक्नोलॉजी का। हमें पढ़ना है बच्चों हाइब्रिडाइजेशन से, ठीक है, हमें क्या पढ़ना है, हाइब्रिडाइजेशन से। तो इसका एक मस्त एग्जाम्पल देता हूं तुम लोगों को। मान लो एक ट्री है, सपोज एक ट्री है और ये मैंगो का ट्री है, मैंगो सबको बहुत पसंद होगा, सही है, आम पसंद है ना। अब ये मान लो एक मैंगो का ट्री है और इस मैंगो के ट्री पे नींबू लगेंगे नहीं भैया, मैंगो लगेंगे। तो मान लो यहाँ पे ऐसे बहुत ही स्वादिष्ट स्वादिष्ट मैंगो लगते हैं, बहुत सारे मैंगो लगते हैं। तो इस ट्री का जो प्रोडक्शन है, जो प्रोडक्शन है वो बहुत ज्यादा है, सही है, बहुत अच्छा प्रोडक्शन देता है, पर इसकी इम्यूनिटी इतनी अच्छी नहीं है भैया, इसके ऊपर डिजीज बीमारियां लग जाती हैं, कीड़े लग जाते हैं, सही है, तो इसकी इम्यूनिटी इतनी अच्छी नहीं है, डिजीज रेजिस्टेंट ये नहीं है। वहीं दूसरी जगह पे एक ऐसा प्लांट होगा, मान लो एक ऐसा मैंगो का प्लांट होगा, this is also a mango tree, जिसका प्रोडक्शन इतना अच्छा नहीं है, प्रोडक्शन ये ज्यादा नहीं देता, आम वाम ज्यादा नहीं लगते इसके ऊपर, पर इसकी जो इम्यूनिटी है वो बहुत अच्छी है, समझ रहे हो, इसके ऊपर जल्दी कोई बैक्टीरिया या कोई भी वॉर्म नहीं लगते, सही बात है। तो एज अ साइंटिस्ट मैं क्या करूंगा, मैं इन दोनों के बीच में क्या करवा दूंगा, क्रॉस करवा दूंगा, इसके स्टेमन उठा के क्या डाल दूंगा, इसके ओवरी के अंदर डाल दूंगा, समझा ना मैं तुम लोग आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन, सही है। तो मैं क्या करूंगा, इसके और इसके बीच में क्रॉस करवा दूंगा। अब इसकी कई सारी प्रोजनी बन सकती है, कई सारी अलग अलग प्रकार की प्रोजनी बन सकती है, सही बात है। अब इस प्रोजनी में कोई ऐसी प्रोजनी होगी बच्चों, कोई ऐसा एक सीड जरूर होगा जिसका रिजल्ट क्या होगा, अच्छा प्रोडक्शन और अच्छी इम्यूनिटी। मान लो ये वाला सीड है, मान लो ये वाला सीड है, तो this is the superior seed जो क्या देगा आपको, अच्छी प्रोडक्शन भी देगा और अच्छी इम्यूनिटी भी देगा। तो इससे इससे मैं क्या कर सकता हूं, डिजीज रेजिस्टेंट प्लांट बना सकता हूं, सही बात है। तो this is the hybridization. और यहाँ पे म्यूटेशन ब्रीडिंग भी होती है बच्चों। म्यूटेशन ब्रीडिंग मतलब क्या?
म्यूटेशन आप लोगों को पता है ना, कोई भी सडन चेंज आपके बॉडी में या किसी भी ऑर्गेनिज्म या किसी भी समझ लो लिविंग थिंग के बॉडी में अगर कोई भी सडन चेंज हुआ, उसके डीएनए में सडन चेंज हुआ, तो उससे म्यूटेशन हो सकता है। मान लो किसी पर्सन के पास या फिर किसी प्लांट, प्लांट की बात हो रही है ना, किसी प्लांट के पास बच्चों ऐसे जीन थे नहीं, ऐसे जीन नहीं थे जिसकी वजह से क्या हो रहा था, उसकी जो इम्यूनिटी वो बहुत खराब थी। मान लो उसके अंदर कुछ म्यूटेशन आ गया जिसकी वजह से क्या हुआ, उसके जीन अच्छे हो गए और उसको वो ज्यादा इम्यूनिटी उसके पास आ गई किसी भी डिजीज से लड़ने के लिए, सही है। तो इससे हम लोग क्या कहेंगे, it is a mutation breeding. Clear है? क्लियर है, समझ में आ गया? चलो आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट यहाँ पे बच्चों हाइब्रिडाइजेशन से कौन कौन से यहाँ पे क्रॉप की वैरायटी हम लोग ने बनाई है और वो कौन कौन से डिजीज से, कौन कौन से बीमारियों से लड़ सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक छोटा सा टेबल ड्रॉ किया हुआ है। क्या क्या है, सबसे पहले अगर हम लोग बात करें बच्चों वीट की, देखो अगर मैं वीट की बात करूं तो इसकी एक वैरायटी है बच्चों जिसको हम लोग कहते हैं हिमगिरी। हिमगिरी एक वैरायटी है जो हम लोग ने डेवलप किया हुआ है, जो बहुत ही अलग अलग टाइप के डिजीज से रेजिस्टेंट खुद खुद से कर लेता है, सही है। जैसे लीफ और स्ट्रिप रस्ट, आप लोग देखा होगा बहुत सारे लीव्स पे ऐसे रस्ट लग जाता है, छोटे छोटे बॉल्स लग जाते हैं, जिसकी वजह से वो लीफ अच्छे से हम लोग कह सकते हैं फोटोसिंथेसिस परफॉर्म नहीं कर पाता। अगर कोई फोटोसिंथेसिस नहीं परफॉर्म करेगा तो एनर्जी नहीं बनेगी भैया, वो लीफ नहीं बच पाएगा ना। तो ऐसे डिजीज से आपका ये हिमगिरी खुद खुद लड़ लेता है, समझ रहे हो, ठीक है, समझ रहे हो, ठीक है। दूसरी है ब्रासिका। ब्रासिका की कुछ डिजीज है, ब्रासिका कुछ वेराइटीज है, जैसे एक है आपका प्यूसा स्वार्नम, सही है, प्यूसा स्वार्नम, ये किससे रेजिस्टेंट है, आपकी एक बीमारी से जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, white rust. White white colour के डॉट लग जाते हैं, this is the white rust. तो व्हाइट रस्ट से खुद ही क्या कर लेता है, खुद को प्रोटेक्ट कर लेता है। एक कॉलीफ्लावर की डिजीज, कॉलीफ्लावर की वेराइटी है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, प्यूसा सुब्रा, ठीक है। इसको ये ब्लैक रॉड से खुद को क्या कर सकता है, प्रोटेक्ट कर सकता है। सिमिलरली चिली की कुछ स्पीशीज है जैसे प्यूसा सदाबहार, ठीक है, कुछ मोजाइक वायरस से क्या कर सकता है, खुद लड़ सकता है, जैसे चिली मोजाइक वायरस, ठीक है, जैसे टोबैको मोजाइक वायरस, ऐसे कुछ मोजाइक वायरस है जिससे क्या कर सकता है, खुद लड़ सकता है। और लीफ कर्ल, ठीक है, लीफ कर्ल भी एक डिजीज है, ठीक है, उसमें जो आपका लीफ है, एक्चुअली देखना पड़ेगा मेरे को, ठीक है, मेरे को थोड़ा सा कंफ्यूज हूं मैं, तो मैं चेक करके बताऊंगा आप लोगों को, ठीक है, थोड़ा सा कंफ्यूजन है लीफ कर्ल के बारे में, मेरे को पता है एक्चुअली में, बट मैं कुछ गलत नहीं बताना चाहता, चलो कोई बात नहीं, ठीक है। आई होप आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा क्या था ये। ये देखो, ये आप खुद से भी रीड कर सकते हो, मैंने आप लोगों को पहले बताया था ना कि इस लेसन में ऐसा कुछ कंसेप्चुअल नहीं है कि मैं आप लोगों को क्या समझा दूं, कुछ अलग ही समझा दूं, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। सिंपल सिंपल सी चीजें दी हुई है, फैक्ट दिए हुए हैं बच्चों, सिंपल सिंपल से जो आपको याद रखने हैं, सही है। तो क्रॉप्स हैं, उसके वेराइटीज है और वो कौन से बीमारी से रेजिस्टेंट है। ऐसा ही एक और चार्ट है बच्चों, यहाँ पे कुछ क्रॉप्स है, कुछ वेराइटीज है और वो कौन से इंसेक्ट से रेजिस्टेंट है, समझ रहे हो, कौन से इंसेक्ट से रेजिस्टेंट है, इनको हम लोग क्या बोलते हैं, इंसेक्टिसाइड रेसिस्टेंट, समझ रहे हो, किसी भी इंसेक्ट से रेजिस्टेंट होने वाले को इंसेक्टिसाइड रेजिस्टेंट बोलते हैं। जैसे ब्रासिका का, ब्रासिका की एक स्पीशीज होती है जिसको हम लोग बोलते हैं प्यूसा गौरव, ठीक है, गौरव किसी बंदे का नाम लग रहा है, तो प्यूसा गौरव जो कि एफिड्स से खुद को क्या कर सकता है, प्रोटेक्ट कर सकता है। Similarly flat bean, flat bean आप लोगों ने देखा होगा हमारे घर में सब्जी बनती है ना फ्लैट बीन की, सेम बोलते हैं हमारे यहाँ पे उसको, सेम सेम बोलते हैं, पतली पतली रहती है, ठीक है। तो उसके भी कुछ स्पीशीज है, एक है प्यूसा सेम टू और एक है प्यूसा सेम थ्री। देखो यहाँ पे भी सेम दिया हुआ है, सही है। तो एक Pusa same two, Pusa same three. Jassid, aphid से भी ये क्या करता है, खुद को प्रोटेक्ट कर सकता है, और फ्रूट बोरर से भी क्या कर सकते हैं, फ्रूट बोरर होता है ना जो फ्रूट को खराब कर देते हैं, उसके अंदर घूमते रहते हैं, these are the fruit borer, उनसे भी क्या कर सकता है, खुद को प्रोटेक्ट कर सकता है। सिमिलरली ओकरा की कुछ स्पीशीज है, जैसे प्यूसा स्वानी और एक प्यूसा ए फोर करके दो स्पीशीज है, दो वेराइटीज है, जो शूट और फ्रूट बोरर से क्या कर सकते हैं, खुद को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, कुछ ऐसे इंसेक्ट से खुद को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। सही है, दो, दो टेबल है, छोटा सा, याद हो गया होगा, समझ गया होगा, ठीक है। लेट्स मूव नेक्स्ट है बच्चों tissue culture. Now let's talk about tissue culture. Tissue culture क्या है, पहले भी हम लोग ने बातें की हुई है I know tissue culture के बारे में। देखो मान लो आपको कोई ऐसी वैरायटी बनानी है, ठीक है, जिसका मेरे पास सीड नहीं है। अब मेरे पास मान लो उसका सीड नहीं बचा हुआ है, अब मेरे को उस वैरायटी को वापस बनाना है, तो मैं क्या करूंगा, मान लो suppose this is the plant, ये कोई प्लांट है, ठीक है, और यहां से मान लो एक स्टेम निकली हुई है, यहाँ पे लीफ है, यहाँ पे कुछ लीफ है, समझ रहे हो, ऐसा कुछ लीफ बना रहा हूं मैं, डायग्राम में मत जाना इतना। अब मैं क्या करूंगा बच्चों, इसके इस लीफ को इतना कट कर लूंगा, मान लो इसके लीफ को मैंने इतना क्या कर लिया, कट कर लिया, सही है। और इसको मैं एक न्यूट्रिटिव मीडियम में रखूंगा। सपोज इस it is the petri dish, ये आपकी एक पेट्री डिश है, सही है। और इस पेट्री डिश में मैंने कुछ न्यूट्रिटिव मीडियम भर दिया है, जैसे अगार जल भर सकते हैं हम लोग, सही है। सपोज इसके अंदर मैंने ऐसे यहाँ पे अगार जल भर दिया है, ठीक है, सही है। अब मैं क्या करूंगा, इस लीफ के जो छोटा सा पार्ट था मैंने इसको यहाँ पे लाके रख दिया, तो थोड़ा सा बोल्ड कर लेते हैं। अब मान लो इसको मैंने यहाँ पे लाके रख दिया, ये लीफ का पार्ट। अब जैसे ही इसको न्यूट्रिशन मिलेगा ना बच्चों, इसके सेल्स डिवाइड करने लगेंगे, इसके सेल्स वापस क्या करने लगेंगे, डिवीजन करने लगेंगे। अब आप लोग बोलोगे कैसे सर, आपने तो कहा था कि जब प्लांट जब प्लांट अच्छे से बढ़ जाते हैं तो उनके जो सेल्स होते हैं, उनके जो सेल्स होते हैं वो परमानेंट सेल कहलाने लगते हैं, सही है। एक बार एक बच्चे ने डाउट पूछा था मेरे से, सही है, तो बहुत अच्छा डाउट है, इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूं ताकि आप लोगों को शायद ये डाउट ना आए, सही है। तो बहुत सारे लोगों को, मतलब बच्चों को लगता है कि सर ये वाले जो सेल है, ये वाले जो सेल है, ये इस टाइम पे परमानेंट सेल है ना, आप लोगों ने पढ़ा है ना कि पहले जो सेल होते हैं वो काफी ज्यादा डिवीजन करने लगते हैं, उसके बाद कुछ टाइम बाद वो सेल क्या हो जाते हैं, परमानेंट हो जाते हैं, इलोंगेशन होती है, उसके बाद वो परमानेंट हो जाते हैं। तो भैया परमानेंट सेल वापस डिवीजन नहीं कर सकते, परमानेंट सेल के पास कोई भी एबिलिटी नहीं होती वापस से डिवीजन करने की। सो, आप कैसे कह सकते हो कि मैंने इस सेल का कुछ, इस पेड़ का कुछ पार्ट यहां पे डाल दिया जो कि परमानेंट टिश्यू का था और वो यहां पे वापस डिवीजन करने लगा, ये कैसे कह सकते हैं हम लोग? तो याद करो बच्चों, मैंने आप लोगों को एक चीज पढ़ाई थी जिसे हम लोग कहते थे डी डिफरेंशिएशन, याद है? डी डिफरेंशिएशन याद है? सेवेंथ लेसन में पढ़ाया था मैंने आप लोग को। डी डिफरेंशिएशन क्या होता है, मैंने आपको बताया था कि मान लो एक सेल है जो रेप्लिकेशन कर रहा है, सही है। तो मान लो मैं डिवीजन कर रहा हूं, मैं मैं मान लो मैं एक सेल हूं, मैं डिवीजन कर रहा हूं, ठीक है। तो मैंने यहां से मेरे से एक सेल निकला, यहां से मेरे से एक सेल निकला। अब मान लो मैं डिवीजन करके यहां पे आ गया। अब मैं बोल रहा हूं कि यार मुझे आगे डिवीजन नहीं करना, मुझे आगे चल के परमानेंट सेल बनना है, तो इसको डिफरेंशिएशन बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? डिफरेंशिएशन। भैया मुझे आगे चल के नहीं सेल बनना, और यहाँ पे एक सेल है वो मल्टीप्लाई करने दो, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मुझे आगे चल के मल्टीप्लिकेशन नहीं करना, मुझे परमानेंट सेल बनना है, so I will do differentiation. मैं डिफरेंट हो गया भैया, इससे मैं डिफरेंट हूं, सही बात है। फिर मान लो मेरा किसी दिन मूड खनका और मैं क्या करूंगा, वापस बोलूंगा नहीं भैया अब मुझे वापस क्या करना है, डिवीजन करना है। मैं पहले परमानेंट सेल था, मैं वापस क्या करना चाहता हूं, डिवीजन करना चाहता हूं। तो इस चीज को हम लोग कहते हैं बच्चों डी डिफरेंशिएशन। समझ रहे हो, मतलब डिफरेंशिएशन का उल्टा डी डिफरेंशिएशन। वापस उस सेल को क्या करना है, डिवीजन करने की चुल मच रही है, हम लोग ऐसा कह सकते हैं। तो वापस डी डिफरेंशिएशन। फिर मान लो इस डी डिफरेंशिएटेड वाले सेल से वापस दो सेल बने, एक सेल यहां और एक सेल यहां। तो मान लो मैं यहां पे आ गया, ये एक दूसरा सेल बन गया। अब ये वाला सेल बोल रहा है यार अब मुझे वापस परमानेंट सेल बनना है, मुझे वापस सेल डिवीजन नहीं करना। तो अब ये वापस क्या बन जाएगा, परमानेंट सेल बन जाएगा। और इस चीज को हम लोग क्या कहते हैं, रीडिफरेंशिएशन। याद है, रीडिफरेंशिएशन। तो डी डिफरेंशिएशन समझ में आ गया। डी डिफरेंशिएशन मतलब क्या है कि आपका परमानेंट सेल वापस कन्वर्ट हो जाता है, वापस क्या कर पाता है, इसके पास एबिलिटी आ जाती है वापस सेल डिवीजन करने की। तो इसको हम लोग कहते हैं it is a meristematic cell, meristematic cell. समझ में आ रही बात, ठीक है। तो ये आपका मेरिस्टेमेटिक सेल बन जाता है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है, ठीक है। सो यहां से मैं आप लोगों को समझा रहा था कि आपका जो प्लांट का कोई भी एक पार्ट मैंने काट के डाला था इस आपके न्यूट्रिटिव मीडियम में, तो इस ये जो आपका न्यूट्रिटिव मीडियम है अब ये क्या करने लगेगा, यहां से ऐसे ग्रो करने लगेगा, ग्रो करने लगेगा, और यहां से बहुत सारे क्या बन जाएंगे, बहुत सारे क्या बन जाएंगे, सेल बन जाएंगे। और ये सेल आगे चल के वापस क्या कर सकता है, एक प्लांट, एक नया प्लांट का फॉर्मेशन कर सकता है। सम, समझ में आ रही बात, ठीक है। इस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, मैंने आपको पढ़ाया ना कि अगर एक सेल या फिर एक आपके ग्रुप ऑफ सेल्स के पास कुछ एबिलिटी है कि वो एक पूरा का पूरा कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बना दे, तो इस एबिलिटी को क्या कहते हैं हम लोग, इसे हम लोग कहते हैं बच्चों टोटीपोटेंसी। टोटीपोटेंसी मतलब आपका ये कुछ ग्रुप ऑफ सेल आगे चलकर एक कंप्लीट प्लांट बना देंगे, तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, it is a ability of totipotency. सही बात है, समझ में आ रही है बात। अच्छा, यहाँ पे कुछ मैंने नाम दिया हुआ है, मैंने यहाँ पे क्या नाम दिया हुआ है, सबसे पहला क्या है, एक्स प्लांट। एक्स प्लांट का मतलब होता है बच्चों किसी भी प्लांट का आपको जो भी पार्ट ले रहे हो आगे चल के।
टिश्यू कल्चर के लिए उस पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, इट इज अ एक्सप्लांट। सही बात है। और जब ये आगे चल के ग्रो होने लगता है तो इसे, इस पूरे स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं, इट इज अ कैलस। सही है। और जब ये आगे चल के प्लांट बना देगा तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, इट इज अ सोमैलोन्स। क्लियर है? तो ये वाला नाम क्लियर हो गया। अच्छा, एक और चीज दी हुई आपके बुक में, that is micro propagation. Micro propagation क्या होता है, देखो टिश्यू कल्चर का ही यूज करके अगर हम बहुत सारे वेराइटीज के, बहुत सारे अलग अलग वेराइटीज के अलग अलग नंबर्स के हम लोग प्लांट अगर बना सके तो उस पूरी कंप्लीट प्रोसेस को हम लोग क्या कहेंगे, माइक्रो प्रोपगेशन। ठीक है, माइक्रो प्रोपगेशन का मतलब क्या है, सिंपल सा मतलब है कि अगर आप टिश्यू कल्चर का यूज करके, टिश्यू कल्चर मेथड मेन है, सही है, अगर आप टिश्यू कल्चर मेथड का यूज करके बहुत सारे थाउजेंड्स ऑफ अलग अलग प्लांट को बना पा रहे हो, so it is a type of a micro propagation. सही बात है। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है, it is a technique of growing thousands of plant. बहुत सारे अलग अलग प्लांट्स, थाउजेंड्स ऑफ प्लांट्स को अगर आप ग्रो कर सकते हो with the help of this tissue culture technique is known as micro propagation. समझ में आई बात? सिंपल है, ठीक है। देखो बहुत ही सिंपल लेसन है, ज्यादा कुछ भी नहीं है इसके अंदर, छोटी छोटी सिंपल सिंपल सी चीजें हैं। सही है, आ जाओ देखते हैं एक और। नेक्स्ट है बच्चों, नेक्स्ट है बच्चों सिंगल प्रोटीन सेल। अब ये देखो सिंगल प्रोटीन सेल कतई easy topic. Single protein cell मतलब क्या है, हम ऐसी सेल बनाएंगे, ऐसा छोटा सा स्ट्रक्चर बनाएंगे, छोटी सी जगह बनाएंगे जहां पे हम ज्यादा से ज्यादा प्रोटीन इंकलकेट कर सके, ज्यादा से ज्यादा प्रोटीन हम लोग उस जगह पर डाल सके। जैसे एक एग्जांपल है क्लोरेला का। क्लोरेला आपको पता है, क्लोरेला आप लोग को पता है, ठीक है। क्लोरेला एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है और इस क्लोरेला को हम लोग स्पेस एल्गी कहते हैं because it is an algae and blue green, blue green algae है, ठीक है, एक एल्गी है और इसके पास ना बच्चों बहुत ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन होता है प्रोटीन का, तो इसे हम लोग स्पेस एल्गी बोलते हैं। स्पेस एल्गी क्यों? एक्चुअल में क्लोरेला को आप किसी भी कंडीशन में लेके जाओ तो उसका वो डेथ नहीं होती उसकी, ठीक है, वो जिंदा रहता है। तो ज्यादातर जो एस्ट्रोनॉट्स हैं जब वो स्पेस में जाते हैं तो वो इस क्लोरेला को लेकर जाते हैं ताकि वो छोटा सा ही कॉन्सेंट्रेशन खाए, छोटा ही खाए, पर उनके बॉडी को ज्यादा प्रोटीन मिले जिसके वजह से वो ज्यादा अच्छे से काम कर सकते हैं। समझ रहे हो? तो छोटी सी कॉन्सेंट्रेशन में ज्यादा प्रोटीन अगर आप ले रहे हो, ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्रोटीन अगर आप ले पा रहे हो, so it is termed as single protein cell, ठीक है, SPC, that is nothing but single protein cell. सही बात है, इसका मतलब सिंपल है। देखो बहुत बड़ा दिया हुआ आपके बुक में, लेकिन पढ़ोगे तो आपको इतना ही मीनिंग समझ में आएगा कि अगर आप छोटे से जगह पे, ज्यादातर छोटे छोटे जगह पे आप ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्रोटीन को जमा कर पाओ और उसे इंटेक कर पाओ तो उसे हम लोग सिंगल प्रोटीन सेल कहेंगे। सही बात है, ठीक है, चलो आगे बढ़ते। Next and last for this lecture, that is biofortification. Biofortification क्या होता है? देखो इसे हम लोग हिडन हंगर भी बोलते हैं।
हिडन हंगर एक्चुअल में देखो क्या होता है हिडन हंगर मतलब क्या, आप लोगों ने ऐड देखी, ऐड कि बच्चे लोग खाना बहुत खाते हैं पर जो न्यूट्रिशन मिलता है वो मतलब उनको उस खाने से उतना न्यूट्रिशन नहीं मिलता। एक्चुअल में इट इज ट्रू, ठीक है। बहुत सारे लोग अच्छे क्वांटिटी में खाना खाते हैं, ठीक है, दाल मतलब अच्छे क्वांटिटी में खाना खाएंगे, लेकिन उस क्वांटिटी से जितना उनके बॉडी को न्यूट्रिशन मिलना चाहिए वो नहीं मिलेगा, समझ रहे हो। तो हम क्या कर सकते हैं, हम उसी क्वालिटी में जो भी आपके क्वालिटी, जो भी आपके राइस की क्वालिटी है, जो भी आपके वीट की वेराइटीज है, उसी वेराइटीज के अंदर अगर हम लोग न्यूट्रिशन की कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ा दे, समझ रहे हो, न्यूट्रिशन की कॉन्सेंट्रेशन अगर आप इंक्रीज कर दो तो आप अगर थोड़ा सा भी खाओगे, मतलब समझ रहे हो, थोड़ा सा भी आप कंज्यूम करोगे चीजों को, तो आपकी बॉडी को जितना प्रोटीन की जरूरत है, जितना विटामिन की जरूरत है, जो भी आपके न्यूट्रिएंट न्यूट्रिएंट की जरूरत है, आपकी बॉडी को वो चीज मिल जाएगी। इस चीज को हम लोग कहते हैं बायो फोर्टिफिकेशन, सही है। इसका बेस्ट एग्जांपल है बच्चों गोल्डन राइस, मैंने आप लोगों को पढ़ाया था ना। गोल्डन राइस एक्चुअल में येलो कलर का राइस होता है। येलो कलर क्यों होता है? Because of beta carotene. Beta carotene उसके अंदर बहुत ज्यादा होता है ना, जिसके वजह से येलो कलर का वो दिखता है। बीटा कैरोटीन का एक्चुअल कलर येलो होता है, सही है। अब बीटा कैरोटीन क्या है? बीटा कैरोटीन बच्चों एक प्रिकर्सर है हमारे बॉडी के लिए विटामिन ए का। मतलब अगर आप बीटा कैरोटीन कंज्यूम करोगे तो आपके बॉडी के अंदर विटामिन ए बन सकता है, सही है। और एक्चुअल में जो गोल्डन राइस होता है उसके अंदर 70% ज्यादा बीटा कैरोटीन होता है नॉर्मल राइस के कंपैरिजन में। तो मतलब अगर आप थोड़ा सा भी गोल्डन राइस कंज्यूम करते हो तो आपकी बॉडी को उतना ही न्यूट्रिशन मिलेगा जितना आप मतलब ज्यादा राइस खाने में मिलता है, समझ रहे हो। So this is an example of biofortification, सही बात है। देखो यहां पे मैंने लिखा हुआ है एडिंग एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट, सही है। It is a process of adding extra nutrient in your daily meal, सही बात है। अब देखो इसके कुछ यहाँ पे चीजें दी हुई है, जैसे प्रोटीन कंटेंट बढ़ा दिया जाए, किसी भी चीजों में प्रोटीन कंटेंट बढ़ा दिया जाए और उसकी क्वालिटी भी इंक्रीज की जाए, सही बात है। सिमिलरली ऑयल कंटेंट बढ़ा दिया जाए और उसकी क्वालिटी भी इंक्रीज की जाए, समझ में आ रही बात, ठीक है। विटामिन की क्वांटिटी इंक्रीज की जाए, इसका बेस्ट एग्जांपल मैंने अभी आप लोगों को दिया ना, लिख दो यहाँ पे गोल्डन राइस बेस्ट एग्जांपल है इसका। और माइक्रो न्यूट्रिएंट जो बहुत ही कम, माइक्रो मतलब क्या, ऐसे न्यूट्रिएंट जो हमारे बॉडी को थोड़े कम मिलेंगे तो भी चलेगा, बट मिलने चाहिए। जैसे आयंस होते हैं ना, आयोडीन के आयंस होते हैं, सोडियम के आयंस होते हैं, ये सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट के अंदर आते हैं जो आपके बॉडी को कम मिलेंगे तो भी चलेगा, पर जरूरी है आपके बॉडी के लिए। ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेंगे तो चलेगा, ऐसा नहीं, मिलने चाहिए बट थोड़े कम क्वांटिटी में, सही है। सो ऐसे न्यूट्रिएंट की अगर हम लोग कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा दे तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, it is a biofortification. Clear है, समझ में आ गया, सही है। तो यहाँ पे बच्चों हमारा जो फर्स्ट वाला पार्ट है, यानी जो हमारा प्लांट वाला पार्ट है, वो डन होता है। समझ में आई बात? यहाँ पे हमारा प्लांट वाला पार्ट क्या हो गया है, खत्म हो गया है। नेक्स्ट वाला जो लेक्चर होगा उसके हम, उसके अंदर हम लोग एनिमल वाला पार्ट लेंगे और इसको भी खत्म खत्म करके हम लोग लेसन को फिनिश कर देंगे। एक छोटा सा पार्ट बचता है।
<coughs> डेयरी वाला, ठीक है, मिल्क का कैसे, मिल्क कैसे बनाया जाता है इंडस्ट्रीज में, फिर कर्ड कैसे बनता है, योगर्ट कैसे बनता है, चीज कैसे बनता है, तो ये सब आप लोगों ने टेंथ में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। एक बार टेक्स्ट बुक उठाना, टेंथ में माइक्रो न्यूट्रिएंट वाला लेसन था, ठीक है, उसके अंदर आप लोगों ने ऑलरेडी ये सब पढ़ा हुआ है, तो वो मैं वापस नहीं पढ़ाने वाला, उसे एक बार रीड करो, टेंथ की बुक उठा के अपनी बुक उठा के रीड करो, सही है। ये वाला हम लोग पढ़ेंगे एनिमल्स का कैसे Enhancement कर सकते हैं वो हम लोग पढ़ेंगे। ये समझा आप लोग को पूरा का पूरा समझ में आया, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। सो आई होप आप लोग को आज मजा आया होगा, लेक्चर पसंद आया होगा तो लेक्चर को लाइक जरूर से करेंगे, वीडियो को लाइक जरूर से करेंगे, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर से करेंगे और आपका जो हमारा जो बेल आइकन है उसे भी ऑल पे सेट करेंगे ताकि कोई भी नई वीडियो हम लोग अपलोड करें तो आपके फोन पे सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे। सही है, समझ में आई बात, ठीक है। सो मिलते हैं अगले वाले लेक्चर में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।